सुबध्या कुमारी चोहान की कदम का पेड़ ये कविता आपके सम्मुख प्रस्तुत करने जा रही हैं। ये कदम का पेड़ अगर मा होता यमुना तीरे, मैं भी उस पर बैट कनईयां बनता धीरे धीरे। ले देती यदि मुझे बांसुरी, तुम दो पैसे वाली, किसी तरहे नीची हो जाती ये कदम की डाली, तुम्हे नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चड़ जाता, वही बैट फिर बड़े मजे से मैं बांसुरी बजाता, अम्मा अम्मा कहवंशी के स्वर में तुम्हे बुलाता, सुन मेरी बंसी को मा, तुम इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने काम छोड़ कर तुम बाहर तक आती, तुमको आता देख बांसुरी रख में चुप हो जाता, पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बांसुरी बजात गुस्सा होकर मुझे डाटती कहती नीचे आजा पर जब मैं न उतरता हसकर कहती मुन्ना राजा नीचे उत्रो मेरे भईया तुझे मिठाई दूंगी नए खिलोने माखन मिश्री दूद मलाई दूंगी बहुत बुलाने पर भी माजब नहीं उतर कर आता मा तब मा का रुदय तुमारा बहुत विकल हो जाता तुम आचल फैलाकर आम्मा वहीं पेड के मीचे इश्वर से कुछ बिनती करती बैठी आखे मीचे तुम्हे ध्यान में लगी देख में धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आचल के नीचे छिप जाता तुम घबराकर आँख खोलती पर माँ खुश हो जाती जब अतने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाती इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम दीरे दीरे ये कदंब का पेड अगरमा होता यमुना तीरे में भी उस पर बैठ कनईया बनता दीरे